तो अभी साथ बच के लगबग पचास मेंट हो गए कितने हो गए पता रहे है कि छोड़िया जैज एक सब छोड़िये आज तो इंपोर्टेंट डिन है जैसा कि आप सब जानते हैं आज आज एक बहुत इंपोर्टेंट दिन है क्योंकि आज आर भी की क्रेड़िट पॉलिसी है और दूसरा आज सेप्टमबर माईने की क्लोजिंग आएगी और ओवियसली है पिछले माईने का जो लो था पिछले माईने का जो लो था अगस्त का व और बहुत ज़्यादा चांसा कि हम उस लो के नीचे क्लोज करेंगे मंथली क्लोजिंग आज सेप्टमबर मंथ के क्लोजिंग आएगी तो यह एक वीक पॉइंट रहेगा मगर मैंने कल के वीडियो में एक चीज बोली आपको कि जो भी लो बनना होगा आज बनेगा मंडे और तुजडे वन अफ दे मोस्ट बुलिस्ट डे अफ दिस एंटार एयर रहेंगे मंडे एंट तुजडे मंडे को तीन तारिक है तुजडे को चाहता है यह मेरे कुछ केलब्रेशन से मैंने बोला अब आज क्या होगा आज आर बिया का इंट्रेट्स रेट पर डिसिजन आएगा तो मोस्ट प्रभबली पचास बेसिस पॉइंट भी हाइक कर सकता है अर बिया मगर मार्केट उसको पुरा डिसकाउंट करके चल रहा है ठीक है मार्केट को मतलब उससे नहीं है कि पचास बेसिस पॉइंट बढ़ेगा या चालीस मार्केट को मार्केट के लिए ज्यादा इंपॉंट रहा है मेरा मानना एक अच्छा खासा लोग आज बनेगा और मेरा मेरा मेरे इसाब से एक निफ्टी का बॉटम 16640 से 16600 के बीच में होना चाहिए उस जगह आपको जरूर से बाइंग कर लेना चाहिए बाइंग क्या करना चाहिए 16800 या 16900 के ऑक्टूबर के कॉल जब 16640 या 650 आपको दिख जाए मार्केट में किसी भी कारण से जो आर्विए मीटिंग के बाद जिख जाए आर्विए की रेट हाइक के बाद दिख जाए मगर आपको ये मौका तलास करना जहां 6500 से लेकर 600 के बीश निफ्टी आए उदर आपको बाइ कर लेना उसके बाद आपको डर नहीं है आपका स्टॉप लोस में बहुत छोटा सा बूल रहा हूं स्टॉप लोस आपका यही रहेगा कि 600 के नीचे की क्लोजिंग नियम से दो क्लोजिंग होती है लेकिन मैं आपको एकी क्लोजिंग भूल रहा हूं नियम से दो प्लोजिंग अज यहां पर आपको बाइ कर लेना simple short and simple मैं आप bullish हूं market में लेकिन एक जटका और आज मिल सकता है जो final जटका है उसके बाद हम 17.300 पहला target लेके चलेंगे market के लिए 17.300 ठीक है तो short and simple कल से webinar भी start हो रही है एक October है कल से जिसको join करना है आज कर ली जगा ठीक है और जे जिनिंद्र जे भुलना जे हिन और जो जो लोगों ने दो साल के लिए अपलाई किया था मैं उन में से सिफ दो साल की membership के लिए अपलाई किया था उन में से सिफ मैं साथ लोगों को ही देख पाऊंगा ठीक है तो जे जिनिंद्र जे भुलना जे हिन